हम सिव विवाह की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सिव संभो जब व्याहर चाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम सिव विवाह की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सिव संभो जब व्याहर चाते हैं, हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना धूके ना, एरी जे हो भोले ना पूर्व काल में रजन लगे जब ब्रम्हाजी स्रिष्टी, उनकी भोह से प्रकट होई ठीक सुन्दर यूती ब्रम्हाजी ने दिया उसको संध्या देवी ना, ब्रम्हाजी को किया उसने हात जोड प्रणा फिर एक यूवक प्रकट हुआ है लिये पुष्प के बाद, नम्हाजी ने दे दिया उसको कामदेव फिर ना हात जोड बोला यूवक है पिता सिरी बत लाए, क्या सेवा है मेरे लायक आप मुझे समझाए दम्हाजी फिर कामदेव को ये बत लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संगस्यों संभो जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तीजे हो बोले ना तुम हो ना तो के ना तीजे हो बोले ना बोले काम देव से घंभा काम ऐसा कर तो सभी बाडियों में तुम जाकर प्रेम काम भर दो ब्रह्मा जी के पास थे बैठे जितने रिसी मुनी आज बाड में काम देव के सक्ती है भर दी काम देव माने जो ब्रह्मा ने वचन कहे अपने बाड वहां बैठे हुए रिसियों पर चला दिये सभिरिसगण और ब्रह्मा मुझसे क्या चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग स्यू संभो जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना थो के ना दिरी जै हो भूले ना तुम हो ना थो के ना दिरी जै हो भूले ना उनकी नौम द्रिष्टी संधा सहन कर पाई पिता समान वो मान रहे थी लाज बड़ी आई मुनिवसिट की आग क्या लेकर वोवन में आई भूले जी को किया पसन और देने लगी दुहाई भूले जी क्या दोस है मेरा इतना जरा बताओ मुक्ती का भी कोई रास्ता आप मुझे समझाओ कहने लग भूले प्रम्हा ने अच्छा नहीं किया उचित समय आने पर उनको कर्म कि मिले सजाओ एक उपाए वो संध्या को फिर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सुसंभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना तिर जे हो भूले ना तुम हो ना तु के ना तिर जे हो भूले ना में द्यार इस पर बत नीचे यक्य रहे हैं कर हवन कुंड की बनो आहोती तुम तो वहां जा कर मोक्ष प्राप्ती को संध्या तुम फिर तो पाओगी में द्यार इसी की पुत्री बनकर फिर तुम आओगी जाकी हिमाले पर पत पर फिर तप करना तुम घो तक्ष की पुत्री सती रूप में होगा जन्मिक आओ त्रेता युग के आरंभ तक तुम ये कर पाओगी इक बड़ा योग वर फिर तुम देवी पाओगी इतना कह कर अंकर धान भोले हो जाते है पावन कथा सुनाते है माता सति संग्जु संभु जब व्याहे रचाते है उम कथा सुनाते है तुम हो ना तु के ना इर्जे हो बोले ना ब्रह्मा के उस कर्प का फिर भोले को आया ध्या ग्रम्भ लोक में जाकरके फिर उनका किया पमाण कहने लग क्या ब्रह्मा जी तुम्हे लाद नहीं आई खुद की ही पुत्री पर का मुख़न जरे गौडाई फिर अपमान का बद्ला ब्रह्मा जी ने लेना चाहा काम देव को भुला पास उनको ये समझाया भोले जी की देह में जाकर करो काम संचार भुला नहीं पाया मैं भोले का किया दुर्व्योहा लेके रति को काम देव कैलास पे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग स्यू संभो जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तीजे हो लेना तुम हो ना दो के ना तीजे हो लेना बोले पे पर काम देव का ना कुछ असर हुआ आकर ब्रह्मा जी से वो तो मांगने लगे छमा ब्रह्मा जी कुछ सोचके हैं विष्णू के पास आएं विष्णू जी ने फिर ब्रह्मा को दिया है पतलाएं उचित नहीं है ब्रह्मा की भोले से छल करना कोधित जो भोले हो गए तो पड़े डंड भरना हम दोनों ही जाकर भोले जी को समझाते हैं हुआ हमारा आप भी क्यों ना प्याह रचाते हैं करके विचारिये वो भोले के पास में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संगजू समभू जब प्याह रचाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तिरी जे ओ भोले रा तुम हो ना दो के ना तेरी जे ओ भूले रा तोले ब्रह्मा विश्नो भोले इतनी विंती है बिने अरे धांगनी नहीं किसी को मुक्ती मिलती है हम जैसे ही आपको भी अब व्याह रचाना होगा तक्ष प्रजापती की पुत्री को अब अपनाना होगा बड़े खोर तपसे है उन्होंने कन्या ये पाई और नहीं कोई आदिसती सती रूप में है आई बोले जी ने मान लिया प्रम्भा विष्णू का कहा दूम धाम से सती की संग में हुआ भोले का विवा भूत प्रेत भी भोले की बाहरात में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग से उसंभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तीजे हो लेना तुम हो ना तो के ना तीजे हो लेना तीन लोक में सिव विवाह की हो रही है जर्चा तेवी तेव सबसीस जुकाए करे पुस्प वरसा स्यू मैं हो गया था भग तो ये सारा ही संसा कूज रही शहनाई शूकी हो रही जै जै का फिर तो घड़ी विदाई की भी आही जाती है पिता तक्ष को छोड सती स्यूको अपनाती है दूला रूप में खूब सजे है भोले भंगारी देख रहा संसारी शूकी लीला है नारी सती को लेकर संग फिर वो कैलास पे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब ब्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना तिरी जै हो भोले ना तुम हो ना तो के ना तिरी जै हो भोले ना साथ सती के एक दिन वो डंदक वन आते हैं राम लखन सीता की खोज में उन्हें दिख जाते हैं दूर से देखा भोले ने तो किया उन्हें प्रणा बोली सती किये बोले ये तो मानो है आ साधारन मानों के आगे आप कसी से जुका बोले जी मुझको बत लाए इसमें धेद है क्या बोले ने फिर माता सती को सत्के है वचन सुनाए खुद स्री विष्णू रामोतार मिले के जन्म है आए इसलिए हम सिरी राम को सीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिउ संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तिर जे हो बोले ना तुम हो ना दो के ना तिर जे हो बोले ना बोले की बातों का सती को न विश्वा से हुआ लूंगी परिच्छा मैं इनकी मन में है प्रडे किया सीता मा का रूप बना के राम के पास है आई सिरी राम ने आदर से अपनी गर्दन है जुकाई बोले माता ये क्या आपके मन में आया है छोड़िक भोले को सीता का रूप बनाया है सुनके राम के वजनों को उन्हे लाज बड़ी आई मागी माफी भोले से बड़ी वो तो पच्चताई बोले सती का फिर सारा संदेह मिटाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुके ना तीजे हो भोले ना तुम हो ना तुके ना तीजे हो भोले ना फिर पर्याग में सब मुनियों ने महायक्य है किया चम्हा विष्णू भोले और तक्ष लिये यक्य में भुला ब्रह्मा विष्णू और मुनियों ने जक्ष को किया पर्णा लेकिन भोले जीन दिया ना उनकी और कोई द्याँ राजा जक्ष को भोले कि ना बात पसंद आई लगे सोचने क्यूं कुत्री मैंने इन संग ब्याही महा यक्य लाजा जक्ष ने फिर तो करवाया अभी को भेजा नियों ताना बोले को बुलवाया बोली सिव से सती के हम भी यग्य में जाते हैं पामन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिव संभू जब ब्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना धो के ना तीजे हो बोले ना तुम हो ना धो के ना तीजे हो बोले ना कहने लगे बोले मेहमान जो होते भी ना बुलाएं होता ना सम्मान कहीं ये तुम्हें रहे समझाएं लेकिन सतीन मानी ना भोले की बात कहीं पिता की अक्य में वो तुम बिना बुलाएं पहुच गईं राजा दक्ष सादर कर रहे थे सबका ही सम्मान बोले के लिए ना रखा था लेकिन कोई अस्था बोली पिता को आपने ये तो अच्छा नहीं किया बोले का अक्मान सती से गया था नहीं सहा कटू वचन फिर राजा दक्ष कुछ उन्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तेजे हो भूले ना को नीतों बलवान है लेकिन होकर ही रहती अपने प्राणों की माता सती ने दे दिया होती देखा जो सब देवों ने करने लग द्राही मान ना जाने अब क्या होगा इस स्रिष्टी का अंजान सुगन दोडे दोडे फिर भोले के पास आये हवन कुंड में कूदी माता रहे बतलाए खुल गया तीसरा नेत्र भोले क्रोध में है आये जलती हुई सती को फिर हाथों में लिया उठाए लेकिन जलती हुई सती तान्दों दिखलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संगस्यू संभू जब ब्याहर चाते हैं कम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना पिर जे हो लेना तुम हो ना तु के ना तीरी जे हो लेना प्रम्हा बोले विश्णू से इस आप ही सकते रो माता सती जलती हुई जब तक है भोले के हार क्रोध के ज्वाला भोले की मुस्किल होनी है सार विश्णू जी ने सोच समझ कर एता खेल रचाया दिया सुदर्सन छोड सती को टुकणों में विखनाया इक्यावन जगहों पे माता सती के अंग विखरे शक्ती पीठ के नाम से जाने जाते हैं तब से लेकिन भोले सांत नहीं फिर भी हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दुके ना दिजे हो लेना तुम हो ना तुके ना दीजे हो भूले रा वीर भत्रे और काली का भोले ने किया निर्मा बोले जाकर करो दूर जो दक्ष किया अभिमा यज्य करो विध्वन से काट के सीस भी तुम लाओ स्यूनिन्दा जिसने भी सुनी है उसको सबक सिखाओ वीर भत्रे और काली ने किया फिर मैं साही काँ किया यक्विध्वन से और फिर दक्ष का काम तमाओ सभी देव ताए कत्रित हो स्यू की सरण में आए हुआ गोर अपराद छमा इस भोलिक की जाए करो तक्ष को माफ आप भोले कहलाते है पावन कथा सुनाते है माता सती संग स्यू संभू जब व्याह रचाते है हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुकी ना तीजे हो लेना तुम हो ना तुकी ना तीजे हो लेना आकिर भोले ने देवों की विंतिली है मार सब देवों को माफ किया और तक्ष को जीवन दान राजा दक्ष ने फिर भोले कोशी से जुकाया है एहंकार मेरा आपके आगे टिक नहीं पाया है फिर तो राजा दक्ष कभी मोयक संपूर हुआ सुव विवाह का ये किस्सा भी अब तो पूर हुआ डीयस पाल ने गाया सब्धा वक्ती भाओं से फोजी सुरेस ने लिखना सुरो किया न महुश्वाए से मेरी क्या ओकात आप मेरी कलम चलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दूके ना इजे ओले ना